इस वीडियो में हम एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, दैट इज reinstatement policy. इस policy को हम कह सकते हैं कि ये Fire Insurance Policy का ही एक टॉपिक है। रियलिटी में क्या होता है कि कभी-कभी हमारे Business को नुकसान हो गया, कह लीजिए आग की वजह से। मान लीजिए आग की वजह से हमारे नुकसान हो जाता है और प्रॉपर्टी पूरी डैमेज हो गई। अब थोड़े वक्त के बाद हम क्या चाहेंगे, प्रॉपर्टी को दोबारा बनाना चाहेंगे, Business को दोबारा सेटअप करना चाहेंगे। तो इस प्रकार की policy में होता क्या है ये देख लेते हैं। Insurance company pays the amount required for the reinstating the damaged property. जो हमारी प्रॉपर्टी का नुकसान हो चुका है हम उसको दोबारा एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, रीइंस्टेटिंग करना चाहते हैं, या ये कह लीजिए रिस्टोर करना चाहते हैं, हम अपना Business दोबारा शुरू करना चाहते हैं। तो उस प्रॉपर्टी के ऊपर जो भी कॉस्ट आएगी वो कॉस्ट कौन पे करेगा, insurance कंपनी पे करने वाली है। तो डेफिनेटली ये policy किस लिए है, डैमेज प्रॉपर्टी को दोबारा रिस्टोर करने के ऊपर, दोबारा एस्टेब्लिश करने के ऊपर जो खर्चा आएगा वो खर्चा, वो कॉस्ट कौन पे करेगा, insurance कंपनी पे करने वाली है।